हेलो एवरीबॉडी, मेरा नाम है कामिनी सिंह और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं Alpha, Beta और Gamma Diversity के बारे में और इसके अलावा एमसीक्यू भी सॉल्व करेंगे वीडियो के एंड में, तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। उसके अलावा पीडीएफ का लिंक अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस पर डायरेक्टली क्लिक करके आप पूरा का पूरा पीडीएफ इन स्लाइड्स का डाउनलोड कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। पहले देखते हैं कि Species Diversity क्या होती है। Species Diversity होती है वैरायटी, किसमें, नंबर में या फिर रिचनेस में, किसकी, स्पीशीज की एक हैबिटेट में, यानी कि एक हैबिटेट में कितनी तरह की स्पीशीज हैं, कितनी नंबर ऑफ स्पीशीज नहीं है, कितनी तरह की स्पीशीज हैं, उसको हम Species Diversity कहेंगे। अब हम इधर दोनों तरह के हैबिटेट्स की बात कर रहे हैं, यानी कि दोनों तरह के इकोसिस्टम की बात कर रहे हैं, टेरेस्ट्रियल की भी और उसके अलावा वाटर यानी कि एक्वेटिक इकोसिस्टम की भी बात कर रहे हैं। तो दोनों तरह के इकोसिस्टम्स में जितने नंबर ऑफ स्पीशीज होंगी, यानी कि वैरायटी होगी नंबर में और रिचनेस होगी स्पीशीज में, उसे हम बोलेंगे वहां का Species Diversity. अब सबसे पहले है Alpha Diversity, ये पहला टाइप है। Alpha Diversity का क्या मतलब है? The diversity within a particular area, एक पर्टिकुलर एरिया या फिर इकोसिस्टम में usually expressed by the number of species, है ना। डाइवर्सिटी किसमें, एक इकोसिस्टम में, और ये किस तरह से एक्सप्रेस की जाती है, नंबर ऑफ स्पीशीज, यानी कि स्पीशीज रिचनेस, यानी कि कितनी तरह की उसमें स्पीशीज हैं उनका नंबर उस इकोसिस्टम में। यानी कि फॉर एग्जांपल ये हमने एक इकोसिस्टम माना, अब इसमें एक तरह की स्पीशीज ये हो गई, फिर एक तरह की ये हो गई, एक तरह की ये हो गई, है ना। अब ये कितने हैं, ये मान लीजिए हंड्रेड है, है ना, और उसके अलावा ये फिफ्टी है, तो उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, हमें बस देखना है कि कितनी तरह की स्पीशीज हैं। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि ये जो है येलो कलर में, ये हमारा हैबिटेट है, एक इकोसिस्टम है, और ये जो रेड में है ये एक तरह की स्पीशी है, तो ये इसके कितने नंबर हैं, one two three four five six seven. लेकिन हमें उन सेवन नंबर्स से कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें बस देखना है कि कितनी तरह की हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक रेड है, एक ग्रीन है, है ना, ये इमेजिनरी स्पीशीज ले रखी है हमने, और एक ब्लैक है, यानी कि कितनी स्पीशीज रिचनेस है इस जगह पर, तीन, है ना। तो यहाँ की जो स्पीशीज है वो क्या है, ए, बी और सी, यही तीन तरह की स्पीशीज इस इकोसिस्टम में हमें देखने को मिल रही है। तो यहाँ का जो Alpha Diversity होगा वो होगा थ्री, नंबर ऑफ स्पीशीज, यानी कि स्पीशीज में कितनी वैरायटी है। I hope आप लोगों को ये समझ में आया होगा।
नेक्स्ट देखते हैं Beta Diversity. ये सेकेंड टाइप है। Beta Diversity का क्या मतलब है? एक कंपैरिजन है किसके बीच में, डाइवर्सिटी के बीच में दो इकोसिस्टम्स की, दो या तीन, है ना। यहाँ पर जितने भी इकोसिस्टम्स को आप कंपेयर करना चाहें कर सकते हैं। ये कंपैरिजन है, usually measured as amount of species change between the ecosystem, यानी कि जो स्पीशीज में चेंज हुआ है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर दो तरह के इकोसिस्टम है। अब हम यहाँ पर एक इकोसिस्टम में एक ये स्पीशी ले रहे हैं और सेम स्पीशी दूसरे इकोसिस्टम में भी पाई जा रही है, तो हम उसको काउंट नहीं करेंगे। हम किसको काउंट करेंगे? हम एक स्पेशल तरह की स्पीशी जो कि इसमें पाई जाएगी पर इसमें नहीं पाई जाएगी उसको ही काउंट करेंगे, यानी कि स्पीशीज में चेंज कितना है दोनों इकोसिस्टम के बीच में। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हमने दो क्या ले लिए, दो इकोसिस्टम ले लिए और अब इनमें हमने ये स्पीशी जो गोले से दिख रही है आपको, ये स्पीशी दिखा दी। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो ब्लू वाला है ये यहाँ पर है और यहाँ पर भी है प्रेजेंट, है ना, इधर भी प्रेजेंट है, तो हम क्या कहेंगे कि ये इसको हम काउंट नहीं करेंगे क्योंकि ये स्पीशी में चेंज नहीं है, सेम स्पीशी दोनों तरफ पाई जा रही है, लेकिन ये जो ब्लैक वाली स्पीशी है ये इधर पे अवेलेबल नहीं है, तो हम इसको काउंट करेंगे, है ना। कुछ और अच्छे से समझने के लिए देख लीजिए कि हम काउंट क्या करते हैं। We count the total number of species. Total species कौन सी जो कि यूनिक है, दोनों इकोसिस्टम के लिए यूनिक है, यानी कि इसमें यूनिक वाले को काउंट करेंगे और इसमें भी जो अलग से होगी, जैसे कि ये पिंक है, ये वहां पर नहीं पाई जा रही है, तो इस स्पीशी को काउंट करेंगे। अब देख लेते हैं कौन कौन सी यूनिक स्पीशीज हैं इन दोनों में। ब्लैक वाली है, ब्लैक वाली किस तरफ, कौन से वाले इकोसिस्टम के लिए यूनिक है, इस वाले इकोसिस्टम के लिए, क्योंकि उसमें नहीं है। फिर पिंक वाली किसके लिए है, इसके लिए है। ग्रीन वाली भी इसमें पाई जा रही है, है ना, ये देख रहे हैं आप। उसके अलावा व्हाइट वाली भी इसमें पाई जा रही है। तो ये यूनिक हो गई, ये तीन इकोसिस्टम हैबिटेट बी के लिए, यानी इकोसिस्टम बी के लिए, और ये जो है ये हैबिटेट ए के लिए, कौन सी, ब्लैक वाली। तो क्या हो गया, Beta Diversity 4, Beta Diversity इस जगह की 4 थी। अब नेक्स्ट जो है Gamma Diversity. Gamma Diversity क्या कहती है, देख लेते हैं। A measure of the overall diversity for different ecosystems within a large region. एक बड़ा सा रीजन होगा, है ना, हम जानते हैं कि एक रीजन में बहुत सारे इकोसिस्टम्स पाए जा सकते हैं। तो इन सभी इकोसिस्टम्स में किस तरह की स्पीशी का वैरायटी दिख रहा है, किस तरह की स्पीशी की वैरायटी है, इसमें हम नहीं देखेंगे कि यूनिक है या नहीं, या फिर एक में पाई जा रही है या तीनों में पाई जा रही है, उससे हमें कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ ओवरऑल वैरायटी को चेक करना है। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं। ये हमारा एक बड़ा सा एरिया हो गया, है ना, और इसमें ये तीन इकोसिस्टम हो गए। उन तीन इकोसिस्टम्स में इस तरह की स्पीशीज पाई जा रही हैं। अब हमें इसमें कोई मतलब नहीं है कि ये जो व्हाइट वाली है ये यहाँ भी पाई जा रही है और इसमें भी पाई जा रही है, इससे हमें कोई लेना देना नहीं है, हमें बस इसे एज अ 1 काउंट करना है। फिर ब्लू वाली जो है इसे एज अ 2 काउंट करना है, फिर पिंक वाली को 3 काउंट करना है। इस तरीके से हमें नंबर ऑफ स्पीशीज काउंट करनी है।
तो देख लेते हैं कितनी तरह की स्पीशीज पाई जा रही है। ग्रीन वाली है ना, पिंक, येलो, देख लीजिए आप सारे कलर्स इसमें हो गए। तो अब इन्हें हम काउंट करेंगे one two three four five six and seven. तो इस जगह की, इस ओवरऑल लार्ज रीजन की Gamma Diversity क्या हो गई, सेवन, ठीक है। इस तरीके से अब हमें इसमें कोई मतलब नहीं था कि येलो एक पाया जा रहा है या फिर येलो तीन चार पाए जा रहे हैं, उससे हमें कोई मतलब, हम इसे एज अ वन काउंट करेंगे। आई होप आप लोगों को उतना समझ में आया। अभी हम एक और एग्जांपल देख लेते हैं, है ना। ये टेबल जो है इसकी हेल्प से हम काउंट कर लेते हैं कि Alpha, Beta और Gamma Diversity क्या-क्या होगी हैबिटेट वन, टू और थ्री की। और उसके अलावा ये जो है हमारी इमेजिनरी स्पीशीज है one A B C D E F and G, ठीक है। तो और ये क्रॉस क्या शो कर रहा है, ये शो कर रहा है कि इस जगह पे ये स्पीशी पाई जा रही है। इसको हम टिक भी कह सकते हैं, क्रॉस भी कह सकते हैं, जो भी जिस तरीके से भी आप समझें, है ना। तो ए स्पीशी जो है वो कहाँ सिर्फ पाई जा रही है, हैबिटेट वन में। बी स्पीशी जो है वो हैबिटेट वन और थ्री दोनों में पाई जा रही है। इस तरीके से ये टेबल बना हुआ है। अब हमें सबसे पहले क्या काउंट करना है, Alpha Diversity फर्स्ट हैबिटेट की। तो Alpha Diversity क्या होती है, सिंपली नंबर ऑफ स्पीशीज जो है वो होती है, है ना। नंबर ऑफ वेराइटी कितनी है स्पीशीज की, तो यहाँ पर कितनी वैरायटी है, वन टू थ्री एंड फोर। तो Alpha Diversity फर्स्ट हैबिटेट की क्या हो जाएगी, फोर। उसके अलावा Alpha Diversity सेकंड की क्या हो जाएगी, यहाँ पर भी हम काउंट कर लेते हैं, one two three and four, इसकी भी फोर है। अभी आई होप आप Alpha Diversity थर्ड की काउंट कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर लिख के बताइएगा कि Alpha Diversity जो है थर्ड हैबिटेट की क्या होगी। अब बढ़ते हैं Beta Diversity की ओर। तो Beta Diversity में आपको पहले से पता है कि हम कंपैरिजन करते हैं, फर्स्ट और सेकंड का कंपैरिजन कर रहे हैं Beta Diversity के लिए। तो कौन सी स्पीशीज को चुनना था हमें, जो यूनिक हो दोनों में, है ना। तो फर्स्ट और सेकंड को चुन रहे हैं, ये दोनों में है तो इसको हम काउंट नहीं करेंगे। ये है जो सिर्फ फर्स्ट में पाई जा रही है और सेकंड में नहीं पाई जा रही है, और ये दो भी जो है ये सेकंड में पाई जा रही है, फर्स्ट में पाई नहीं जा रही है। तो हम क्या कहेंगे कि इन दोनों को ऐड करेंगे, वन टू एंड थ्री फोर, जो भी यूनिक है। तो क्या हो गया, Beta Diversity फर्स्ट और सेकंड की फोर। अब देख लेते हैं सेकंड और थर्ड की, तो इसमें भी हम वही देखेंगे। देखिए इस ये है, इस, इन दोनों में ये भी है, है ना, ये भी है। तो यूनिक कौन सी हो गई, एक ये यूनिक हो गई, एक ये यूनिक हो गई और एक ये यूनिक हो गई, यानी कि Beta Diversity कितनी हो गई, थ्री। आई होप थर्ड और फर्स्ट को आप कंपेयर करके Beta Diversity निकाल लेंगे और मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएँगे। अब देखते हैं Gamma Diversity, है ना। Gamma Diversity सिंपली क्या होती है, सारी स्पीशीज जो कि सारे रीजन्स में पाई जाती हैं। अब हम ये नहीं देख रहे हैं कि कौन से हैबिटेट में पाई जा रही है कौन से में नहीं, ये है टोटल नंबर ऑफ स्पीशीज, है ना, जो किसी ना किसी हैबिटेट में तो जरूर है। तो हम क्या कहेंगे, कितनी है, one two three four five six and seven. तो Gamma Diversity तीनों इकोसिस्टम्स के लिए क्या हो गई, सेवन। इस तरीके से बहुत ही सिंपली हम काउंट कर सकते हैं Alpha, Beta और Gamma Diversity.
अगर अभी तक आपको सब समझ में आ गया है तो हम आगे बढ़ते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की तरफ जो लास्ट ईयर पूछे जा चुके हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है the process of examination of change in species diversity between ecosystems is a measure of. जब भी हम चेंज की बात करेंगे तो आपको पता है हम कौन सी डाइवर्सिटी की बात कर रहे हैं, ऑप्शंस में वही सारी होंगी, है ना, Alpha, Beta, गामा और जेनेटिक डाइवर्सिटी। ये तो आपको पता है कि ये नहीं होने वाली क्योंकि हमने अभी नहीं पढ़ा है, है ना, बट ये इन तीनों में से कौन सी होगी। तो इसमें क्या है, सिर्फ स्पीशीज की रिचनेस, वेराइटी के बारे में बात करते हैं, इसमें पूरे रीजन के बारे में बात करते हैं। चेंज के बारे में किसमें बात करते हैं, Beta Diversity में, है ना। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number B, beta diversity. Next देखते हैं question, taxonomic diversity of a region. Region की जहाँ पर बात होती है वहाँ पर आपको पता है किस चीज के बारे में बात हो रही है, है ना, कौन सी डाइवर्सिटी की बात हो रही है। With several ecosystem is alpha, beta, gamma और जेनेटिक। वेरी इजी क्वेश्चन है ना। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी, बिकॉज हम एक रीजन की बात कर रहे हैं, बड़े से रीजन की, और उसमें हम कंसिडर कर रहे हैं कि छोटे-छोटे इकोसिस्टम्स हैं और उसमें जो स्पीशीज रिचनेस है पूरे रीजन की वो क्या होगी, तो वो हम किससे डिनोट करते हैं, Gamma Diversity से। नेक्स्ट है the rate of replacement of species along a gradient of habitat. Rate of replacement, अगर कोई स्पीशीज रिप्लेस हो रही है या फिर कोई न्यू स्पीशी आ रही है तो क्या दर्शाएगा, वो चेंज दर्शाएगा। तो चेंज हम कौन सी तरह की डाइवर्सिटी से देखते हैं, जेनेटिक तो बिल्कुल नहीं होगी। इसमें हम किसकी बात कर रहे हैं, रीजन की बात कर रहे हैं, ये भी बिल्कुल नहीं होगा। Alpha में हम सिर्फ वैरायटी की बात कर रहे हैं, चेंज की बात हम करते हैं Beta Diversity में। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा बी, है ना। वर्ड से समझिए, यहाँ पर रिप्लेसमेंट की बात की गई है, यानी कि क्या होगा, चेंज होगा स्पीशीज में, तो कौन सी डाइवर्सिटी को होगी, Beta Diversity. आई होप आपको सारे क्वेश्चंस भी अच्छे से समझ में आए हैं। नहीं समझ में आए या कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो का कंटेंट पसंद आया है तो please hit the like button और शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। कमेंट करके क्वेश्चंस के आंसर जरूर दीजिएगा ताकि मुझे समझ में आए कि आपको पूरा अच्छे से समझ में आया है। उसके अलावा अपना फीडबैक भी दे सकते हैं और सब्सक्राइब करिए चैनल को ताकि ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती रहें। Thank you.